15 अगस्त 1947 को देश आज़ाद हुआ था, लेकिन उससे पहले 10 मई अठारह की जो क्रांति है, यहाँ अंग्रेज़ों के खिलाफ सबसे पहले भारत में बिगुल फूका गया था।
क्या आप अभी भी माता पिता बनने का सपना देख रहे हैं? अपोलो फर्टिलिटी के साथ अपने माता पिता बनने का सपना पूरा करें। मुफ्त परामर्श के लिए double nine five three double eight nine three six seven पर कॉल करें।
बगावत अंग्रेज़ों के खिलाफ शुरू हो गई थी और मैं उस स्थान पर हूं कि जहां पिचासी जो सैनिक थे, भारतीय सैनिक थे, उनको यहां पर कैद रखा गया था। ये जगह है मेरठ का विक्टोरिया पार्क और विक्टोरिया पार्क में ही अस्थायी जेल बनाई गई थी और उस अस्थायी जेल में यहाँ उन भारतीय सैनिकों को कैद करके रखा गया था। पूरा किस्सा भी आपको बताऊंगा और पूरा किस्सा बेहद दिलचस्प है, लेकिन उससे पहले आपको ये दिखाने की कोशिश करूंगा कि जो पिचासी सैनिक थे जिनको यहाँ पर कैद किया गया था, उनके क्या-क्या नाम हैं, किस तरीके से पूरा घटनाक्रम रहा था, किस तरीके से फिर तमाम जो क्रांतिकारी सैनिक थे वो कैसे दिल्ली गए थे। आपको लेके चलता हूं, पहले ये दिखाता हूं कि जो पिचासी भारतीय सैनिकों के जो नाम यहां पर लिखे गए हैं, आप ये देख लीजिए। विक्टोरिया पार्क जेल तोड़कर छुड़ाए गए सैनिक, 10 मई अठारह सौ सत्तावन यहाँ पर लिखा हुआ है। और ये देखिए उनके ये नाम यहाँ पर लिखे हैं। ये देखिए हवलदार माता दीन, शेख पीर अली नायक, अमीर कुदरत अली और ऐसे ही जो तमाम पिचासी नाम हैं वो यहाँ आपको नजर आ जाएंगे। क्या पूरा किस्सा था, इसी पर हम बात करेंगे। हमारे साथ हैं इतिहासकार डॉक्टर अमित पाठक जी। डॉक्टर साहब, आपसे जानना चाहूँगा कि आ, देश की आज़ादी की बात की जाए और 10 मई अठारह सौ सत्तावन और विक्टोरिया पार्क की जेल की अगर जिक्र ना हो तो बात अधूरी सी लगती है। थोड़ा सा ये किस्सा समझना चाहूँगा आपसे डॉक्टर साहब।
देखिए, जो आज़ादी की लड़ाई जो शुरू हुई और वो आरंभ मेरठ से हुई और अप्रैल अठारह सत्तावन की बात है जब एक भारतीय पैदल सेना थी मेरठ में तैनात, उसके कमांडर ने आदेश दिया कि मैं जो अपनी रेजिमेंट है उसके नब्बे सिपाहियों को आदेश दूंगा अगले दिन और उनको एक कारतूस प्रयोग करने की नई विधि सिखाऊंगा जिसमें उनसे मुंह से नहीं फाड़ना है बल्कि हाथ से फाड़ के लोड करना है।
इधर आ जाइए। हम्म, हम्म,
हम सब जानते हैं कि अगर सिपाही के मन में है कि इसमें गाय और सुअर की चर्बी है तो मुंह से छूना तो दूर, वो हाथ से भी उसको छू नहीं सकता।
हम्म,
रात को उस रेजिमेंट के नब्बे सिपाहियों ने, जिनमें आधे हिंदू आधे मुस्लिम सोल्जर्स थे, उन्होंने गंगा जल और कुरान पे कसम खाई कि अगले दिन परेड होगी तो उसमें हम कारतूस छूने से इनकार कर देंगे। और वही हुआ। 24 अप्रैल को 90 मौजूद में से पिचासी ने छूने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा ये हमारे धर्म के विरुद्ध है, हम ये कार्य नहीं करेंगे।
हम्म,
उन सब का कोर्ट मार्शल हुआ और उन सबको 10 साल की कठोर कारावास की सजा सुनाई गई।
हम्म,
9 मई अठारह सत्तावन को उनको एक सामूहिक रूप से जलील किया गया और उनको एक तरह से सारे भारतीय सारे भारतीय सैनिक और अंग्रेजी सैनिकों के सामने खड़ा करके उनकी वर्दियां फाड़ी गई, बेड़ियां पहनाई गई। और ये एक तरह से उनका ही अपमान नहीं था, बल्कि भार, सारे भारतीय सिपाहियों का अपमान था, क्योंकि उनको ये सब मंजर अंग्रेजों ने अंग्रेजी रेजिमेंटों की बंदूकों के सामने खड़ा करके दिखाया था।
हम्म।
अब 10 मई क्रांति प्रस्फुटित होनी थी, तैयारी छह महीने से चल रही थी या उससे पहले से भी चल रही थी। 10 मई संडे की शाम थी, सदर बाजार में क्रांति शुरू होती है और सिपाही सीधे भागे अपनी लाइंस की तरफ, और जो ये घुड़सवार रेजिमेंट थी इसके सिपाही सीधे भागे और उन्होंने अप, अपना असला कब्जे में किया, क्योंकि उनको अपने साथियों को जिनको जेल में एक दिन पहले भेजा गया था सबसे पहले उनको छुड़ाना था। जिस स्थान पर हम खड़े हैं, एक तो ये जो नाम लिखे हैं उन पचासी सिपाहियों के हैं जिन्होंने इनकार किया कारतूस प्रयोग करने से, और जिस स्थान पे हम लोग खड़े हैं ये है मेरठ का भामाशाह पार्क, या जिसको साधारण भाषा में विक्टोरिया पार्क नाम पुराना चला आ रहा है, वहाँ पर खड़े हैं ये। और इसके साथ सामने ही हाइडल कॉलोनी आती है, वो पूरा क्षेत्र जो था मेरठ की मेन डिस्ट्रिक्ट जेल थी।
हम्म।
इसमें साधारण कैदी भी थे 800 के करीब, और इन पचासी सिपाहियों को भी अलग बैरक में इसी में रखा गया था।
अच्छा।
तो ये वो स्थान है जहां वो जेल थी, जिस जेल को तोड़कर क्रांति का आरंभ होता है, क्योंकि बाकी वो हमले तो उधर शुरू हुए सदर बाजार वगैरह में अंग्रेजों के खिलाफ, किंतु किसी भी शक्ति को, किसी भी सरकारी व्यवस्था को अगर सबसे बड़ा आघात कोई पहुंचता है तो उसकी बनाई जेल तोड़ के वहां से अपने क्रांतिकारियों को छुड़ाना, जैसे फ्रेंच रेवोल्यूशन में भी हुआ है और और रेवोल्यूशंस में होता है।
हम्म। हम्म।
तो मेरठ का जो अठारह सत्तावन का रेवोल्यूशन शुरू होता है तो यहाँ भी यही जेल तोड़ी जाती है और इन क्रांतिकारियों को यहाँ से छुड़ाया जाता है। और लोहार भी यहीं लाए गए, यहीं बेड़िया काटी गई, सब इकट्ठे हुए और सीधे दिल्ली की ओर कूच कर गए।
अच्छा, दिल्ली में फिर क्या घटनाक्रम रहा था वो भी इतिहासकार डॉक्टर अमित पाठक जी से समझने की कोशिश करूंगा, लेकिन पहले आपको दिखाता हूं। डॉक्टर साहब ये दिखा दीजिए कि बहुत अच्छी यहाँ पे ये तमाम स्टैचू इस तरीके से बना रखे हैं।
ये जो स्मारक है इसकी सिर्फ ये अठारह सत्तावन के आरंभ से ही नहीं जुड़ा ये क्षेत्र, किंतु ये क्षेत्र पूरे भारत के आज़ादी के इतिहास में सबसे प्रमुख स्थान इसलिए भी रखता है कि आज़ादी मिलेगी ये यहीं पे इंडियन नेशनल कांग्रेस का आखिरी अधिवेशन गुलाम भारत का यहीं हुआ था नवंबर 1946 में, और ये मंच बनाया गया था और इस मंच के ऊपर झंडा फहराया गया था और करीब बीस हजार पूरे भारत से लोग आए थे उस अधिवेशन में भाग लेने।
चलो, हाँ। हम्म। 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 हम्म।
सारे प्रमुख नेता जिन्होंने आज़ादी की लड़ाई में भाग लिया वो यहाँ मौजूद थे। आचार्य कृपलानी ने उसकी अध्यक्षता की थी, सरदार पटेल भी यहाँ मौजूद थे और इसी मंच पर बैठे हुए थे।
हम्म। हम्म।
जब ये अधिवेशन चला तो यहाँ से भारत किस प्रकार का होगा, जो उनकी कल्पना थी, जिसको उन्होंने बाद में एक स्वरूप दिया, हमारे भारत को कि सबको इक्वल राइट होगा और तो आदमियों को सबका बराबर का राइट होगा।
हम्म।
ये सब जो चीज़ जो भारत की जो किस प्रकार का हमारा आज़ाद भारत बनेगा, मेरठ में इसी स्थान से पूरी दुनिया को बताया गया।
हम्म।
तो ये जो मंच है ये भारतीय इतिहास में अति आवश्यक मंच है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जब वो इस मंच को बना रहे थे तो उसमें वो जानते थे कि इस स्थान की क्या महत्व है, तो उन्होंने इधर तो वो दृश्य दिखाया है जिसमें कि क्रांतिकारी अठारह सत्तावन को दर्शाया गया है, किस प्रकार क्रांतिकारी आए, उन्होंने जेल तोड़ी और किस प्रकार युद्ध हुए और किस प्रकार से ला, लाल किले पर उन्होंने जीत हासिल की।
हम्म। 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 हम्म।
अठारह सत्तावन की क्रांति के दृश्य इधर बनाया गया है। और अगर हम इसके पीछे आए, मतलब ये ये उधर से अगर आदमी चढ़ता है तो यहाँ लोग बैठे होंगे, तो ये उसका सामने का मुख है उस मंच का।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसमें देखेंगे, इसमें दांडी मार्च का दृश्य है और बीच में गांधी बने हैं और उसके लोग चल रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये जो दो आज़ादी की लड़ाई की दो धाराओं को, युद्ध वाली क्रांतिकारी धारा और कॉन्स्टिट्यूशनल लड़ाई जो गांधी के नेतृत्व में लड़ी गई, एक तो उन दोनों धाराओं को दर्शाते हैं, दर्शाता है ये मंच, और उसके साथ ये भी दिखाता है कि यहीं से आज़ादी की लड़ाई शुरू हुई अठारह सत्तावन की और अब प्राय अंत होने जा रहा है, तो उसका अंत हो रहा है, इसका अनाउंसमेंट भी इसी स्थान से हो रहा है।
हम्म। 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 तो मतलब ये माना जाए कि आपने पूरी कहानी बता दी कि वाकई बड़ा दिलचस्प किस्सा है। और जिस तरीके से एक ये चीज़ थी कि भाई यहाँ से पिचासी भारतीय सैनिकों को छुड़ा कर दिल्ली चले गए थे, दिल्ली में क्या रहा था फिर उसके बाद?
जो मेरठ में तीन भारतीय रेजिमेंट्स थी, तो एक घुड़सवार, दो पैदल।
हम्म। हम्म।
तो घुड़सवार रेजिमेंट जो थी वो तो सुबह सात बजे तक, आप देखें दिल्ली में घुसने का जो मेन रास्ता था, एक नाव का पुल था जो शाहदरा होते हुए निकलता है, जहाँ पुराना लोहे का पुल है, दिल्ली जो रहे हैं उनको पता है सबको, वो नाव का पुल था जो सीधे सलीमगढ़ और ऊपर पूरा लाल किले के अंदर खुलता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये सिपाही गए और सुबह सात बजे ये उस पुल को पार कर रहे थे, सीधे गए लाल किले के अंदर, एक दरवाज़ा नीचे खुला था, उसके अंदर खोल के वो ऊपर चढ़ गए, लाल के अंदर पहुंच गए और उनको बादशाह से मिलने नहीं गया गया कि बादशाह का एक अंग्रेज अफसर था जो जो बादशाह का सिक्योरिटी का ध्यान रखता था, उसने उन, हाँ ज़फ़र की, तो बहादुर शाह ज़फ़र की, तो उसने मिलने नहीं दिया।
हम्म। बहादुर शाह ज़फ़र। हम्म।
किंतु ये पूरे लाल किले में दौड़े, करीब तीन हज़ार आदमी वहाँ रहते थे उस ज़माने में, और अनाउंस किया कि हम मेरठ से जीत के आए हैं और अब आज़ादी की लड़ाई दिल्ली में लड़ी जाएगी।
हम्म।
जब उन्होंने ये अनाउंसमेंट किया, ये बात पूरी दिल्ली में फैली, तो दिल्ली के नागरिक चांदनी चौक से लेके पूरे पुरानी दिल्ली के नागरिक इकट्ठे होने लगे, उनके साथ मिल गए।
हम्म। हाँ।
और जो दिल्ली में भारतीय सैनिक तैनात थे, जो उनकी रेजिमेंट्स थी, वो फ़ौरन आए, उनके साथ मिल गए। एक ही दिन में दिल्ली इन्होंने इनके कब, इन्होंने अपने कब्जे में कर लिया। वहाँ से अंग्रेजी साम्राज्य को पूरी तरह से मिटा दिया। और जब दिल्ली हाथ में आ गया तो उसके बाद तो क्रांति फिर प्रसरित पूरे भारत में होती चली गई।
हम्म, लेकिन फिर अधूरी कहानी रह गई थी।
अधूरी इसलिए रही कि दिल्ली हम लोग लड़े, हमने सितंबर तक उसको होल्ड करके रखा, अंग्रेज घुस नहीं पा रहे थे।
कंटिन्यूअस लड़ाइयाँ होती थी। अंग्रेज जो थे वो जो रिज का हिस्सा है, मतलब आप सोचिए जो दिल्ली यूनिवर्सिटी है आज, उसका नॉर्थ कैंपस है और वो उसके आगे रिज है, वो उनका रिज जो थी उनकी होल्डिंग लाइन थी। और पीछे जो पुरानी दिल्ली थी, जो शाहजहानाबाद जिस था, उसके चारों तरफ किले की दीवार थी, वो हिंदुस्तानियों ने अपने हाथ में कब्जे में, भारतीयों ने अपने कब्जे में कर रखा था।
हाँ।
दोनों के बीच लड़ाई चलती रही दो महीने तक। चौदह सितंबर को अंग्रेजों ने फिर पूरा हमला किया पंजाब और बाकी अठारह अठारह सत्तावन में ही।
साल और बता दीजिए। हम्म।
दस, हम लोगों ने ग्यारह तारीख को तो कब्जा, ग्यारह सितंबर अठारह सत्तावन को पे तो कब्जा कर लिया था।
हम्म।
चौदह सितंबर को फिर अंग्रेज़ों ने और अपनी पूरी फौज पूरे उत्तर भारत से इकट्ठी की और दिल्ली शाहजहानाबाद के ऊपर हमला किया।
हम्म।
ये लड़ाई सात दिन चली। शुरू के तीन चार दिन तो हम जीतते रहे, अंग्रेज एक कदम भी अंदर घुसना उनको मुश्किल हो रहा था, किंतु उनके पास असला ज़्यादा अच्छा था, उनके पास तोपें थीं और वक्त के साथ साथ हम लोग, हमारी जब हार शुरू हुई तो उसके तब भी हम लोग लड़ते रहे अंत तक।
हम्म। हम्म।
और 20 सितंबर को अंग्रेज के हाथ में शाहजहानाबाद का कब्जा हो गया।
हम्म।
जब अंग्रेज वहाँ काबिज हो गए उसके बाद फिर क्रांतिकारियों ने ये सोचा कि अब दिल्ली पर क्रांतिकारी निराश नहीं हुए, उन्होंने कहा अब हमें आगे जगह लड़ना है, तो हर जगह लड़ाई होती रही। उसके बाद जो बाकी प्रमुख बैटल हुए वो मध्य भारत में और कानपुर और लखनऊ और कालपी और पूरे क्षेत्र में हुए। उसके साथ साथ क्रांतिकारी घटनाएं पूरे भारत में एक तरह से देखी जा सकती हैं। आसाम में कोशिश की गई कि वापस अहोम राजा को वापस गद्दी पे बिठाया जाए। घटनाएं आनंद गुजरात की हैं, महाराष्ट्र के अंदर हैं, उत्तर कर्नाटक में हैं, जहाँ से क्रांति छूट घटनाएं हुई तो बाद में अंग्रेज़ों ने उन सबको या तो फांसी की सज़ा सुना दी गई या उनमें से करीब तीन हज़ार लोगों को अठारह सौ अट्ठावन में गिरफ्तार करके काला पानी भेजा। तो काला पानी की सज़ा करने का जो क्रम है वो अट्ठारह सौ अट्ठावन में, अट्ठारह सत्तावन अट्ठावन में क्रांति में भाग लेने वालों से शुरू होता है,
शुरू होता तो ये माना जाए। फिर उसके बाद 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस तक क्रांतियां चलती रही और फिर आज़ादी।
चलती रही अलग पंद्रह अगस्त उस क्रांति कुछ खत्म नहीं हुई। उसके बाद अलग अलग स्वरूप हुए उसके। एक तो राजनीतिक क्रांति तो थी ही, उसके साथ सामाजिक क्रांति जो हिंदुस्तानी समझ गए अठारह सत्तावन के बाद वो समझ गए कि अगर हमरे हमें अंग्रेज़ों को हटाना है तो हम सीधे हथियारों से नहीं लड़ सकते क्योंकि उनके पास बेहतर हथियार हैं, बेहतर ऑर्गेनाइजेशन है यूरोप के अंदर।
हम्म।
तो उन्होंने फिर अपनी पुनर्जागृति, सामाजिक पुनर्जागृति के ऊपर जोर जोर देना शुरू किया, जिसमें अंदर कई स्वामी दयानंद आए, स्वामी विवेकानंद आए, एक बड़ी लंबी लिस्ट है हमारे बहुत जो इतने एक से एक दार्शनिक उस ज़माने में पैदा हुए। उन्होंने सामाजिक क्रांति लाई और उसके बाद सामाजिक क्रांति के बाद फिर दूसरी आज़ादी की लड़ाई जो कंटिन्यूएशन में फिर दो स्वरूप चले उसके। एक तो चला हमारा जो क्रांतिकारियों वाला जो अठारह सत्तावन से अपनी अपना सीख लेके आगे चले थे, गदर मूवमेंट हो गया या स्वामी या ये भगत सिंह का मूवमेंट हो गया।
हम्म। हम्म।
और दूसरी तरफ एक और क्रांति चली और जिसका एंड में आईएनए और नेवल म्यूटिनी निकलता है, वो क्रम अठारह सत्तावन से चलता रहा।
हम्म।
उसके पैरेलल एक और क्रम चला जो अंग्रेजों के साथ वार्तालाप करके और उनसे जितना कुछ फ़ायदा उठा सकते थे उठाने की कोशिश करते थे और भारत को एकजुट करके अंग्रेज़ों के ऊपर सामाजिक प्रेशर, दबाव पूरे टाइम डालते रहे। उनको पता चल गया था कि अब ये लोग हमारे अधीन नहीं रहना चाहते और हमें निकाल के बाहर फेंकेंगे ही।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखिए, इतिहासकार हैं डॉक्टर अमित पाठक और किस तरीके से उन्होंने बताया कि जो विक्टोरिया पार्क है, विक्टोरिया पार्क का देश की आज़ादी में किस तरीके से जो अहम योगदान है और कैसे देश को आज़ादी मिली। 10 मई अठारह सौ सत्तावन को बिगुल यहाँ से फूका गया, लेकिन उसके बाद मूवमेंट चलते रहे, क्रांतियाँ चलती रही और आखिरकार 10 मई अठारह सौ, दस मई उन्नीस सौ सैंतालीस को हमारा देश आज़ाद हो गया।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।